Hello everyone, मैं अरीज़ खान आप सबका स्वागत करता हूं साउथ इंडियन मूवीज पर। तो गाइस, इस वीडियो के अंदर भी मैं आपको एज ऑलवेज साउथ की कुछ ऐसी one of the best movies का सजेशन देने वाला हूं जो आपको एक बार तो डेफिनेटली वॉच करनी है। और इन मूवीज के अंदर आपको कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे जिस वजह से आप इन मूवीज को देखने के लिए मजबूर हो जाओगे। तो गाइज, अगर आप इन मूवीज के बारे में जानना चाहते हो तो वीडियो को पूरा देखना, आपको ये कंफर्मली पता चल जाएगा कि कौन सी मूवी आपके लिए वर्थ टू वॉच है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मेक श्योर कि आपने अभी तक वीडियो को लाइक कर दिया है और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है ताकि आगे भी आपको ऐसी ही साउथ की बेस्ट मूवीज के सजेशन सबसे पहले मिलते रहे। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। तो नंबर 5 पर है amigos. सिद्धार्थ नाम का एक ऐसा लड़का जो कि हैदराबाद के अंदर रहता है और सिद्धार्थ डोपलगैंगर्स यानी कि हमशक्ल वाले कॉन्सेप्ट को लेकर काफी फैसिनेटेड होता है। इस वजह से सिद्धार्थ अपने हमशक्ल को ढूंढना शुरू कर देता है, लेकिन वो सरप्राइज तब हो जाता है जब उसे एक ही नहीं बल्कि अपने जैसे दो हमशक्ल मिल जाते हैं, जिनमें से एक का नाम मंजुनाथ हेगड़े और दूसरे का नाम माइकल होता है।
అంతకన్నా కాదు.
शुरुआत से लेकर एंड तक ये कल्याण राम का शो है, क्योंकि मूवी के हर एक फ्रेम के अंदर कल्याण राम नजर आ जाते हैं। वही मूवी के अंदर कुछ इंटरेस्टिंग मोमेंट्स भी देखने को मिलते हैं, लेकिन ये मूवी अपने प्रोसेसिंग के दौरान सेकंड हाफ के अंदर थोड़ी सी फास्ट पेस हो जाती है। लेकिन एंटागोनिस्ट और प्रोटागोनिस्ट फैमिली के बीच में टेंस एटमॉस्फेयर को बहुत ही नाइसली वे के अंदर क्रिएट किया जाता है। बाकी 2023 में इस एक्शन थ्रिलर मूवी को रेटिंग मिली है 5.9 की और ये मूवी आपको नेटफ्लिक्स पर देखने को मिलेगी। नंबर 4 पर है करुंगापियाम। मूवी की शुरुआत रेगिना कैसेंड्रा से होती है जो कि एक डिजिटल लाइब्रेरी के अंदर एक फिक्शन बुक को ढूंढ रही होती है, जिसके बाद उसे करुंगापियाम नाम की एक बुक मिल जाती है और जब उसे पढ़ना शुरू करती है तो वो काफी ज्यादा सरप्राइज हो जाती है। दरअसल रेगिना को यह पता चलता है कि उस बुक के ऑथर ने उस बुक को 100 साल पहले लिखा था, लेकिन जो भी उस बुक में लिखा हुआ होता है वो सब कुछ प्रेजेंट में हो रहा होता है, जिसका मतलब ये होता है कि उस ऑथर ने 100 साल पहले ही फ्यूचर को आसानी से प्रेडिक्ट कर लिया था। मूवी के फर्स्ट हाफ के अंदर तो ज़्यादा कुछ इंटरेस्टिंग नहीं देखने को मिलता है, लेकिन entire second half wonder woman Kajal Aggarwal को जाता है, क्योंकि प्री इंडिपेंडेंस एरा से उन्होंने एज ए वुमेन एक रिमार्केबल काम किया है और जो कुछ भी वो लिखती है वो सब कुछ रियलिटी में बदल जाता है। इस वजह से गांव वालों को ऐसा लगता है कि वो एक विच है। और गाइस, इस मूवी की शूटिंग लॉकडाउन के दौरान हुई है, इस वजह से इस मूवी को देखते टाइम आपको कहीं ना कहीं लॉकडाउन की याद जरूर आ जाएगी। बाकी 2023 में इस हॉरर थ्रिलर मूवी को रेटिंग मिली है 7.8 की। नंबर 3 पर है बुरखा। नाजमा नाम की एक ऐसी मुस्लिम लड़की जिसके पति की मौत होने के बाद उसका ईदहा पीरियड शुरू हो जाता है, जिसके अंदर उसे घर के अंदर अकेला ही रहना पड़ता है, अपने सारे काम भी खुद ही करने पड़ते हैं। और इस दौरान नाजमा ना तो अपने घर से बाहर जा सकती है और ना ही किसी से बात कर सकती है। लेकिन गाइज, नाजमा की लाइफ के अंदर एक बहुत ही बड़ा चेंज तब आता है जब वो एक दिन सूर्य नाम के एक जख्मी आदमी की मदद कर देती है।
அப்பட்டமா தெரியுது.
First of all ये मूवी हिंदू मुस्लिम रियोट के बैकड्रॉप के ऊपर सेट है और इस मूवी के राइटर्स ने मूवी के अंदर चीजों को सिंपल रखने के साथ साथ काफी पावरफुल रखा है, जो कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम के बीच के बैरियर्स को तोड़ने के लिए इनफ होता है। और मोस्ट ऑफ the shots को वेल तरीके से कंपोज करने के साथ साथ केयरफुली क्राफ्टेड किया गया है, जो कि ऑडियंस के लिए एक इमर्सिव एक्सपीरियंस क्रिएट कर देता है और साथ ही ऑडियंस के अटेंशन को भी होल्ड करके रखता है। बाकी 2023 में इस ड्रामा मूवी को रेटिंग मिली है 6.1 की और ये मूवी आपको आहा ए पर देखने को मिलेगी। नंबर 2 पर है वारादू कावालेनु। भूमि नाम की एक ऐसी इंडिपेंडेंट लड़की जिसे कि शादी में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन एक दिन उसकी कंपनी के अंदर आकाश नाम का लड़का एज ए आर्किटेक्ट काम करने के लिए आता है, जिससे कि कंपनी के अंदर आते ही भूमि से प्यार हो जाता है। और जब एक दिन आकाश भूमि को उसके लिए प्यार को रिवील करने की कोशिश करता है तो भूमि आकाश को उसके मुंह पर ही मना कर देती है। लेकिन इसके पीछे भूमि का एक सॉलिड रीजन होता है, लेकिन भूमि उसके बारे में आकाश को बिल्कुल भी नहीं बताती है।
నా పేరు తెలుసా? ఆకాష్.
फर्स्ट ऑफ ऑल इस मूवी के अंदर कई सारे ब्यूटीफुल मोमेंट्स और सेंसिबल रोमांस देखने को मिलता है और ये कोई regular boy meet girl romance वाली मूवी नहीं है। इस मूवी के अंदर 30 ईयर ओल्ड कपल के बीच में मैच्योर रिलेशनशिप को दिखाया जाता है और इस मूवी का अनदर मेजर एसेट है इस मूवी के अमेजिंग डायलॉग्स, जो कहीं ना कहीं सिंपल, सेंसिबल और इस मूवी के अंदर काफी डेप्थ लाते हैं। बाकी 2021 में इस रोमांटिक कॉमेडी मूवी को रेटिंग मिली 6.4 की और ये मूवी आपको सोनी लिव ऐप के साथ साथ यूट्यूब पर भी देखने को मिलेगी। तो गाइज नंबर 1 पर है थड़म। जब पुलिस एक मर्डर केस की इन्वेस्टिगेशन कर रही होती है तब उन्हें इन्वेस्टिगेशन के दौरान दो ऐसे पोरेबल सस्पेक्ट मिलते हैं जो कि एक जैसे ही दिखते हैं, लेकिन सरप्राइज करने वाली बात यह होती है कि जो सस्पेक्ट एक जैसे ही दिखते हैं वो एक दूसरे को नहीं जानते हैं। हालांकि गाइज पुलिस के लिए ये केस और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेट तब हो जाता है जब पुलिस को इस केस से रिलेटेड कई सारे नए फैक्ट के बारे में पता चलता है।
டாக்டர் அவர் கைப்பட எழுதி வச்சுக்கிறத பாருங்க.
ये एक ऐसी सॉफ्ट कोर थ्रिलर मूवी है जो आपको एक ऐसी इजी राइड पर लेकर जाएगी जहां पर आपका माइंड पूरी तरीके से ब्लो हो जाएगा। अगर ओवरऑल बात की जाए तो ये साउथ इंडियन सिनेमा की एक जेम मूवी है जिसका background score better, much more powerful और टेरिफाइंग हो सकता था। और अगर इस मूवी को एक वर्ड में डिस्क्राइब किया जाए तो ये मूवी एक एब्सोल्युटली मास्टरपीस मूवी है। बाकी 2019 में इस क्राइम थ्रिलर मूवी को रेटिंग मिली 8.2 की और ये मूवी आपको यूट्यूब पर देखने को मिलेगी। तो गाइज ये थी वो साउथ की कुछ ऐसी बेस्ट मूवीज जिनके अंदर आपको कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग मोमेंट्स देखने को मिलेंगे, जिस वजह से आपको इन मूवीज को डेफिनेटली वॉच करना चाहिए। तो गाइज उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो के अंदर ऐड की गई मूवीज भी। तो अगर आपको वीडियो के अंदर जरा सा भी कुछ पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।